Hi everyone, welcome back to my channel cook for you. और आज की रेसिपी में मैं बनाऊँगी शकरकंद का हलवा, जिसे आप व्रत में भी खा सकते हैं। तो आइए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो यहाँ मैंने आधा किलो शकरकंद लिया है, जिसको अच्छे से धो करके दो सीटी आने तक बॉईल कर लिया है। अब इसको हम छील लेंगे, ये ईज़िली छिल जाएगा। जब सभी शकरकंद छिल जाएँगी तब हम इसको मैशर से इस तरह से मैश कर लेंगे। तो यहाँ मैं अगर मैशर नहीं है तो आप फोक से भी इस तरह से मैश कर सकती हैं। तो यहाँ सभी स्वीट पोटैटो जो हैं मैश हो गए हैं। तो अब एक पैन चढ़ाएँगे और उसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच देसी घी। इसमें घी थोड़ा ज़्यादा लगता है तो इसमें एक बड़ा चम्मच देसी घी मेल्ट हो गया है। तो अब हम इसमें मैश किए हुए शकरकंद को डाल देंगे और इसको हम मीडियम आंच पर अच्छे से भून लेंगे जब तक कि इसका कलर हल्का सा चेंज ना हो जाए। ये हल्का सा पिंक हो जाएगा और इसमें ऑयल मतलब घी जो है वो रिलीज़ हो जाएगा। तो समझिएगा शकरकंद अच्छे से भुन गई है। इसको भुनते हुए पंद्रह मिनट हो गया है। अब इसमें दो बड़े चम्मच चीनी ऐड करेंगे। आप स्वाद अनुसार इसमें डाल सकते हैं। यहाँ मैंने दो बड़े चम्मच चीनी डाला है क्योंकि शकरकंद पहले से ही मीठी होती है, तो अपने स्वाद अनुसार आप डालिए। और जब चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी तब आप इसमें इलायची पाउडर डाल दीजिएगा, मैंने नहीं डाला है। और अब यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स जिसको हमने कट कर लिया है, काजू और बादाम, उसको डाल देंगे और उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स को घी में पहले भून लें तो भी अच्छा सा क्रंच आता है, इससे टेस्ट और अच्छा हो जाता है। तो मैंने आज बिना भुने ही बनाया है ड्राई फ्रूट्स को, ऐसे डाल दिया है। तो बस हम इसको डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गर्मा गर्म बाउल में इसको सर्व कर लेते हैं। शकरकंद का हलवा मिनटों में तैयार हो जाता है। इसे आप व्रत में खाइए, चाहे जब मन करे तब बना के खाइए और एंजॉय कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you and bye bye.